हाई, मेरा नाम है ओमी कुप्ता, मैं एक TEDx Speaker, Digital Growth Strategist, Niche Clarity Expert, Life Coach and Founder and CEO of Get Digital Office हूँ और मैं इस podcast series के तरो आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना passion identify कर सकते हैं और उस passion को आप अपने business में कैसे convert कर सकते हैं, कैसे आप अपने आपकी branding कर सकते हैं और marketing करके अपने business को next level पे लेके जा सकते हैं कुछ बातों का मतलब, कुछ मतलब की बाते, क्या मतलब? चलिए चलते हैं next step पे Last podcast में हमने सीखा कि आपको उन 5 passions के बारे में दिखना है, जिसमें आपको वो काम करने में बहुत मज़ा आता है इस particular podcast में हम आगे बढ़के ये जानेंगे कि अगर आपको opportunity मिले कि उस particular passion या skill जो भी हो सकता है वो जिस particular passion या interest में आप किसी की help कर सके, उसके द्वारा किसी की help कर सके उस passion या interest से तो आप किस target audience की help करना चाहेंगे, for example, आपको समझाता हूँ मैं अपने example से जिससे आपको और clarity मिलेगी इस particular point को करने में, कि आप, या मैं अज़े से अगर मैं अपना example लूँ, कि उज़े public speaking बहुत पसंद है, मैं public speaking के nuances को जानता हूँ तो अगर मैं public speaking किसी को सिखाना चाहूँ, तो मैं public speaking genics, जो college students होते हैं, या जो नई-नई job में जाते हैं, उनको मैं public speaking ज़रूर सिखाना चाहूँ हूँ क्योंकि इस particular दोरान अगर आपको public speaking आती है, तो आप बढ़िया interview clear कर सकते हैं, आप अपने seniors के सामने बहुत अच्छे से present कर सकते हैं, और अपनी personality को enhance कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ digital marketing की या marketing की I would say, तो उसके throw मैं चाहूँगा जो knowledge givers हैं, जो कोची startups हैं, उनकी help करता हूँ कि कैसे वो अपने personal brand या brand को market कर सकें, कैसे marketing strategies को use कर सकें और अपने लिए revenue generate कर सकें अगर मैं traveling की बात करूँ तो मैं traveling में जादा लोगों की help नहीं, सिर्फ अपने जो own coaching circle, own जो मेरा circle है, जिनको मेरे दोस्त है, मेरे family members है, उनकी help करना चाहूँगा क्योंकि मैं इस particular traveling को monetize नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि ये बहुत personal है मेरे लिए, अभी में monetize करने के plan में नहीं हूँ जो मेरे आसपास के लोग है, उनकी में help करना चाहूँगा, इस particular passion या interest से I'm pretty much sure, ऐसे ही आपको अब लिखना है उन 5 passion और interest जो भी अपने पिछले podcast में लिखे थे कौन सी वो target audience होगी, कि अगर आपको मौका मिले उनकी help करने का in passions या interest से तो आप help करना चाहूँगा